नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका एक बार फिर से स्वागत है BYJU'S exam prep IAS Hindi के इस यूट्यूब चैनल पर। 21 जुलाई 2023 और आज देखेंगे The Hindu का विश्लेषण बहुत ही टू द पॉइंट मैनर में। जल्दी से सभी लोग आएंगे। गुड आफ्टरनून सभी को। ऐश्वर्या, आकांक्षा, शिखा, चंचल, मनोज, पंचशील, वसुधैव कुटुंबकम, बहुत बढ़िया, Diksha, Neha, Naaz, never give up, Nikki, wow, Shubham, good afternoon, good afternoon, good afternoon. मैं उम्मीद करता हूं सब लोग बहुत अच्छे होंगे, अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे, माता पिता को बिल्कुल परेशान नहीं कर रहे होंगे। जल्दी से आ जाइए। सैड टू हैप्पी, भाई ये सब कहां से लाते हो नाम? आकृति, अनुभव, वैशाली, संतोष, मीना, गरिमा, बहुत सारा गुड आफ्टरनून। जल्दी से आएंगे सब। अपना कॉपी और पेन लेके साथ में बैठेंगे तो कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं तो उसमें चर्चा हो जाएगी। बबलू कुमार, रेनू, प्रिया, रचना, सभी लोगों को बहुत सारा गुड आफ्टरनून। मैं पुष्पेंद्र बहुत अच्छा हूं, बहुत ज्यादा अच्छा हूं, आप भी मेरे से बहुत ज्यादा अच्छे होंगे मैं उम्मीद करता हूं। मुझे भी देख लिया करिए। अरे बिल्कुल बिल्कुल, good afternoon, good afternoon, good afternoon. चलो, कल मैं ऐसे ही एक स्लोगन देख रहा था तो उसमें लिखा हुआ था कि एक लाइन थी, तो मुझे लगा कि मैं तुमसे इस लाइन को शेयर करूंगा और मैं चाहता हूं कि तुम लोग भी ना इसको अपनी कॉपी में कहीं पर भी अपनी जहां पे पढ़ते हो वहां पर लिखो, ठीक है। लाइन में लिखा हुआ था कि तुमसे नहीं होगा, बस इस बात को पलटना है, राइट। कभी भी मन में ख्याल आए ना, या कोई तुम्हें पिंच करने की कोशिश करे, आसपास के लोग, पड़ोसी, रिश्तेदार, हमेशा सोचो कि यार हमको ये बदल देना है, ये कोई दूसरा मेरी लाइफ का फैसला नहीं करेगा, है ना। जब गली बॉय में एक डायलॉग था ना, बार बार उसको बोलते हैं कि नहीं तुम कुछ नहीं कर पाएगा, तू तू गरीब है, ये है, वो है, तो वो बोलता है कि कोई दूसरा आके मेरे को बताएगा कि मैं क्या करेगा, है ना, उस वाली लैंग्वेज में, मुंबई वाली लैंग्वेज में। तो तुमसे नहीं होगा, इसी बात को तुम्हें क्या करना है, पलटना है। इस चीज को ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना कि ये चीज समझ में नहीं आ रही है, घुस जाओ उसमें, एक बार, दो बार, तीन बार उठाओ पेन कॉपी, कुछ भी करके फंडे निकालना स्टार्ट कर दो। गूगल है उससे निकालना स्टार्ट कर दो, यूट्यूब है उससे कॉन्सेप्ट समझना स्टार्ट कर दो। अरे कैसे समझ में नहीं आएगा, कभी ना कभी तो आएगा। इंसान है, हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाया है, हमने चैटबॉट बनाया है, हमने चैट जीपीटी बनाया है, ठीक है, हम कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी। इस ब्रह्मांड की सारी शक्तियां तुम्हारे अंदर हैं, बट वही है कि हम निकालते नहीं है, हम हमें पता नहीं रहता है, हम दूसरों के बहकावे में आ जाते हैं। जब दूसरा हमसे कहता है अरे कहां पड़े हो इस चक्कर में, थोड़ा UPSC छोड़ो, कुछ और सरल चीजें देख लो, बट जो तुमने सपना देखा है ना भाई, पूरा जरूर करना, ट्राई जरूर करना, कुछ भी हो जाए, कितना भी गिर जाओ, मतलब गिरने का मतलब है फेलियर से, है ना, चरित्र से गिरने का मतलब नहीं है। तो जितना भी फेलियर आ जाए लाइफ में, बस हमेशा सोचना कि हमें ये चीज ना पलट देनी है कैसे भी करके। अरे ठीक है, आज नहीं हुआ बट कल होगा और डेफिनेटली होगा। तो इसी थॉट ऑफ द डे के साथ शुरुआत करते हैं। पहला article data protection law. Data protection law पे कम से कम हम लोग दो ट्रक भर के आर्टिकल डिस्कस कर चुके होंगे। इसमें क्या नया पॉइंट है वो देख लेते हैं। नो क्विक फिक्स, ये एक बड़ा अच्छा इंग्लिश लिखी हुई है और इसके अंदर आर्टिकल है एनआरएफ के बारे में, वो देखेंगे। यहां पर एक स्टडी आई है, सेंटर ने एक पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ा है स्टेट की हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, उसको देख लेंगे। कर्च ब्रिज मैपिंग की दृष्टि से द मोस्ट इंपॉर्टेंट, थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेंगे। यहां पर जो चीता है उसको लेके सुप्रीम कोर्ट ने कुछ बोला है, इसको देखेंगे। नॉन बासमती जो व्हाइट राइस होता है इसके एक्सपोर्ट को इंडियन गवर्नमेंट ने बोला भैया अब रोक लो, हमारे देश के लिए बाहर मत भेजो, ठीक है, कारण क्या है उसको देखेंगे। तो शुरू करते हैं आज का सेशन बड़े ध्यान से, पूरे मनोयोग से, पूरे कंसंट्रेशन से। सिर्फ मेरे को देखिए, मेरे को सुनिए, मैं क्या लिख रहा हूं आप भी उस चीज को लिखिए, आसपास बात मत करिएगा। आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है और मुझे पता है आप मेरी रिक्वेस्ट को पूरी तरीके से मानेंगे। <laughs> India's data protection law needs refinement. यहां पर बात करी जा रही है कि इंडिया का जो डेटा प्रोटेक्शन लॉ है उसको रिफाइनमेंट की जरूरत है। रिफाइनमेंट का मतलब होता है उसमें और सुधार की जरूरत है, और चीजें अच्छी आनी चाहिए। अब आप पूछेंगे लॉ, ऐसा कोई लॉ तो आया नहीं है। बिल्कुल सही बात है, हम लोगों ने पहली बार स्टार्टिंग करी थी 2018 में, जब डेटा प्रोटेक्शन बिल, किस क्या बोलते हैं इसको, डेटा प्रोटेक्शन बिल। फिर इसको आया दोबारा 2019 में, फिर इसको हमने कहां भेजा, हमने भेजा अपनी संसदीय समिति के पास। फिर उसके बाद आप देखोगे 2022 में फिर से इसको लॉन्च करा गया। तो लगातार बिल पे बिल, बिल पे बिल बनते जा रहे हैं, उसमें मॉडिफिकेशन होता जा रहा है, वो हमारे सामने रखा जा रहा है, बट उसको अभी एक्ट में कन्वर्ट नहीं करा गया है। कारण सिंपल है, क्योंकि वो डेटा के प्रोटेक्शन की बात कर रहा है और डेटा आज की टाइम पे बहुत बड़ा हथियार है, बहुत बड़ा हथियार। तो किसी भी तरीके की चूक यहां पर सरकार से ना हो जाए, इसलिए बार बार you know इस चीज को बार बार रिफॉर्म करा जा रहा है, ठीक है, कि जब भी इसको लॉन्च करेंगे ना तो एकदम परफेक्ट तरीके से लॉन्च करेंगे। खैर, बट अब इसको लॉन्च कर देना चाहिए, बहुत ज्यादा डिले इसमें होता जा रहा है। बार बार हर हफ्ते आप देखते हो कि 10 से 15 दिन में एक The Hindu में इस टाइप का आर्टिकल आता है। चलो, तो पहले मैं आपको सारे पॉइंट्स बताता हूं। यहां पे मैंने लिख भी दिए, हाईलाइट भी कर दिए हैं, तो आपको एनोटेड पीपीटी मिलती है, उसमें मेरे द्वारा लिखित जो मैं नोट्स बनाता हूं वो भी आपको मिल जाते हैं। इसलिए मेरी कोशिश है जो आर्टिकल है वही आपको समझाऊं, ठीक है। चलो शुरू हो जाओ मेरे साथ। देखो, डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। जो भी नए स्टूडेंट्स हैं जो पहली बार डेटा प्रोटेक्शन बिल के बारे में जानना ये नाम सुन रहे हैं तो उनको भी समझ में आ जाए, और जिनको आता है उनका रिवीजन हो जाएगा। यहां पर ये जो डेटा है ना, ये किस टाइप की बात कर रहा है, ये यहां पर बात कर रहा है पर्सनल डेटा की। कौन से डेटा की बात है? Personal data. यहां पर नॉन पर्सनल डेटा की बात नहीं करी जा रही है।
नॉन पर्सनल डेटा की बात इस बिल के अंदर नहीं है, यहां पर केवल पर्सनल डेटा की बात है। अब आप कहेंगे ये दोनों में डिफरेंस क्या होता है, तो मैं आपको बताता हूं। जैसे मेरा नाम सिद्धार्थ है, ठीक है, आपका नाम है अर्चना, कुमोद, अभि, नितिन, विशाखा, सम्राट। <clears throat> तो ये सारे जो नाम हैं, ये तो नाम कैसे हो सकते हैं, किसी के भी हो सकते हैं, ठीक है। सिद्धार्थ नाम से हजारों व्यक्ति हो सकते हैं, सम्राट नाम से हजारों व्यक्ति हो सकते हैं, विशाखा नाम से बहुत सारे व्यक्ति हो सकते हैं, बट इससे क्या किसी इंडिविजुअल की पहचान आप कर पाते हो? नहीं कर पाते हो। अगर मैं आपको बोलूं कि मेरा Aadhaar card number this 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 है, तो आप तुरंत पहचान कर लोगे, अच्छा ये है सिद्धार्थ, ठीक है। तो यानी कि जो हमारा आधार कार्ड नंबर होता है, ड्राइविंग लाइसेंस होता है, हमारा अकाउंट नंबर होता है, हमारा पैन नंबर होता है, वोटर आईडी कार्ड होता है, ऐसी कुछ डेटा जो मेरे बारे में, पर्टिकुलर मेरे बारे में एक्सप्लेन करते हैं कि मैं कौन हूं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम लोग पर्सनल डेटा, हमारा अकाउंट नंबर, ये सारी चीजें। नॉन पर्सनल डेटा में अब इसके अलावा जो चीजें आती हैं, एनोनिमस नाम क्या है इनका, ठीक है, कहां पे रहते हैं। तो अभी कोई बोलेगा ये सिद्धार्थ जो है वो रहते हैं केरला में, तो अब केरला में कई सारे सिद्धार्थ हो सकते हैं। सिद्धार्थ रहते हैं वो जम्मू कश्मीर में, तो वहां पे कई सारे सिद्धार्थ हो सकते हैं। तो ये सब कैसा डेटा होता है? नॉन पर्सनल, जो जिससे आप मेरे तक नहीं पहुंच सकते हो, बट जिस डेटा से आप मेरे तक पहुंच सकते हो वो है मेरा पर्सनल डेटा। तो डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है वो पर्सनल डेटा को प्रोटेक्ट करने की बात करता है, ना कि नॉन पर्सनल डेटा को। बड़े ध्यान से इसको सुनो और अपने अंदर एकदम इसको स्टोर कर लो, ठीक है। तो पहली चीज आपको ये समझ में आ गई। अब जब हम लोग यहां पर इसके लिए होता क्या है, तो हमारा जो पर्सनल डेटा है, आज हम लोग क्या करते हैं, हमें लेना है मोबाइल फोन, ठीक है। आजकल देख रहे हैं कि नथिंग का फोन आ रहा है, नया नया एकदम फोन है। अब मन कर रहा है कि यार फोन लेना है, फोन लेना है, तो अभी क्या करेंगे हम लोग अमेजॉन पे जाएंगे और वहां पर फोन को बाय करने के बाद अपना अकाउंट ये सब चीजें उसमें एंटर करेंगे। अगर आप पेटीएम वगैरह यूज करते हैं तो यूपीआई अपना एंटर करेंगे। सारी चीजें जब उसमें अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी आप एंटर करते हो तो दिस इज आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन। और ये इंफॉर्मेशन किसके पास चली गई? अमेजॉन के पास, ठीक है। इसी तरीके से ये तो बात हो गई, यहां पर आप शॉपिंग करने जाते हो, ठीक है। इसी तरीके से आप कोई और उदाहरण ले लो, फेसबुक का उदाहरण ले लो, आप इंस्टाग्राम का उदाहरण ले लो, यहां पर आप सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे अपने अकाउंट्स बनाते हो तो आप इसमें अपनी इंफॉर्मेशन देते हो, आपका नाम क्या है, आपकी ईमेल आईडी क्या है। अब आप कहोगे ये तो अब तो नॉन पर्सनल डेटा है, बट कई बार ऐसा भी होता है कि कई सारे नॉन पर्सनल डेटा से ना आपकी, अगर मैं आपके अकाउंट में जाऊं, आपका अकाउंट अगर ऑथेंटिक है तो उसमें कई सारी चीजें मुझे आपके बारे में पता चलेगी। कैसे? आपकी जो लाइक्स क्या है, ठीक है, आपके डिसलाइक्स क्या हैं, आपका पॉलिटिकल विचारधारा क्या है, ठीक है, आप किस कंपनी के प्रोडक्ट्स को यूज करते हो, आप किस टाइप के गाने सुनते हो, आप किस टाइप की मूवीज देखते हो, ऐसी बहुत सारी इंफॉर्मेशन मुझे सोशल मीडिया के माध्यम से आपके अकाउंट से मिल जाएगी। अब मैं इसी सारे डेटा का उपयोग बहुत डिफरेंट डिफरेंट जगह पे कर सकता हूं। अब मेरे पास कोई कंपनी आती है, ठीक है, वो परफ्यूम बनाने वाली कंपनी है, और मेरे को पता है कि मैंने आपकी प्रोफाइल में, आपके फेसबुक में, आपके इंस्टाग्राम पे कई सारे परफ्यूम्स के आपके पोस्ट देखे हैं कि आप ये कंपनी का परफ्यूम लाइक करते हो, आपको बाइक का शौक है। मेरे पास कोई कंपनी आती है बाइक की, तो मेरे से बोलती है कि मुझे डेटा दो। अब मैं कौन हूं? मैं हूं ये फेसबुक, इंस्टा, मैं हूं ये जिनके पास डेटा रहता है। तो मुझे पता है कि सिद्धार्थ जो है ना, ठीक है, उनको हायाबूसा बहुत पसंद है, बहुत दिनों से वो हायाबूसा लेने की सोच रहे हैं। तो अभी सुजुकी कंपनी मेरे पास आएगी और मेरे से डिटेल मांगेगी कि ऐसा कौन सा कस्टमर है जिसको हायाबूसा लेनी है। तो वो मेरे पास एकदम सडनली कॉल आता है, हाँ सिद्धार्थ से बात हो रही है, हाँ आपने हायाबूसा के लिए इंक्वायरी करी थी, जबकि मैंने कभी इंक्वायरी नहीं करी। तो उनके पास मेरा इंफॉर्मेशन कैसे पहुंचा? इनके माध्यम से, ये भाई साहब के माध्यम से। तो यहां पर यह तो बात हो गई, कंपनी अपना जो डेटा है उसको उठा के अपने प्रोडक्ट्स को सेल कर सकती है, उसका एडवर्टाइजमेंट कर सकती है। यहीं पर जो पॉलिटिकल पार्टीज होती है ना, वो भी इस डेटा का इस्तेमाल कर सकती हैं। अब मुझे पता है, अभी मेरे अकाउंट में मान लो मैं किसी इस पार्टी को सपोर्ट करता हूं, ठीक है, एक्स वाई जेड पार्टी को सपोर्ट करता हूं, उसके बारे में मैं बहुत सारी पोस्ट डालता हूं, ये काम इन्होंने करा, ये काम इन्होंने करा। तो अब ये सब किसको दिख रहा है? फेसबुक को, इंस्टाग्राम को, सबको दिख रहा है। उन्होंने मेरी इंफॉर्मेशन किसी पर्टिकुलर पार्टी को दे दी कि देखिए आपका एक सपोर्टर इस एरिया में रहता है। तो अब मेरे फेसबुक में आप देखोगे वही सारे एडवर्टीजमेंट आ रहे हैं, इस पार्टी के ही सारे एडवर्टीजमेंट आ रहे हैं, राइट। जैसे आप यूट्यूब में देखते हो, अभी आपको यूट्यूब में मान लो घूमने का शौक है, आप उसमें कई सारे डेस्टिनेशन डाल के देखते हो, अरे यहां पर देखते हैं जम्मू कश्मीर में कौन कौन सी अच्छी जगह है, मुन्नार कहां पर है, है ना, स्पीति वैली कहां पर है। तो आप अपना यूट्यूब जब भी खोलोगे तो उसमें आपको सजेशंस आएंगे और वो सजेशंस आपके चॉइस के अकॉर्डिंग ही होते हैं। तो ये है डेटा की पावर। तो जब डेटा की पावर इतनी ज्यादा है तो उसको क्या करना है मेरे भाई, उसको करना है रेगुलेट, ठीक है, उसको करना है रेगुलेट, उसको करना है प्रोटेक्ट। और ये किसका काम है? ये किस काम है? गवर्नमेंट का, ठीक है। वही कोई बिल लाके, कोई एक्ट लाके हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। मेरे बिना इजाजत के कोई मेरा डेटा नहीं यूज कर सकता, यह है इसका मोटिव, ठीक है। साधारण शब्दों में समझो, आपको मेरा डेटा यूज करना है, आपको मेरे से परमिशन लेनी पड़ेगी। आपने मेरे से परमिशन ली, मैंने आपको डेटा दिया अपना, ठीक है, कि आप ठीक है मेरा ये डेटा यूज कर लो। जब आपका काम खत्म हो जाएगा तब आपने स्टोरेज से आप उस डेटा को डिलीट कर दोगे, राइट। तो ये कथा समझ में आ गई आपको। अब बात करते हैं इस आर्टिकल के बारे में। तो पहला पॉइंट यहां पे बताता हूं, ये डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है ना, इसमें ये क्या किस बारे में बात करता है। तो सबसे पहली चीज आपको पता चलेगा कि पर्सनल डेटा के बारे में बात करता है, नॉन पर्सनल के बारे में बात नहीं करता है। और सबसे बड़ी चुनौती यहां पर यही आ जाती है। अभी आखिरी में चैलेंजेस बता दूंगा, राइटर क्या बताते हैं, क्या कमियां और रह गई हैं, अभी भी कमियां रह गई हैं, ठीक है, एक एक करके बात करते हैं।
तो यहां पर पहली चीज क्या है, यहां पर आप ऐसे समझ लो कि प्रोसेसिंग ऑफ पर्सनल डेटा की बात होती है, ठीक है, यानी कि जो हमारा व्यक्तिगत डेटा है ना, उसको क्या करेगा, उसको ये प्रोसेस करेगा। प्रोसेस करने का मतलब होता है कि मेरे सारे डेटा को लेके उससे एक महत्वपूर्ण सूचना प्राप्त करना, इसको बोलते हैं प्रोसेस करना। मेरा कई सारा डेटा लिया और उससे मेरे बारे में पता लगाया, अच्छा ये ऐसा सोचता है, अच्छा ये इस चीज को पसंद करता है, अच्छा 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 ये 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 वाला, ठीक है, तो ये चीज है, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहां पर समझो इस चीज को। <clears throat> अब यहां पर इस बिल में कहा गया है कि देखो जो इंडियन कंपनीज हैं, ठीक है, इंडियन डेटा है, अभी इंडियन डेटा, हमारा डेटा कोई बाहर की कंपनी है, जैसे फॉर एग्जांपल फेसबुक, तो फेसबुक मान लो यूएसए की कंपनी है, तो मेरा अकाउंट है फेसबुक में, मेरा अकाउंट है इंस्टाग्राम पे, तो अभी यहां पर होगा क्या कि इंस्टाग्राम के पास मेरी पूरी डिटेल है, फेसबुक के पास मेरी पूरी डिटेल है। तो अब इस कंपनी का मेन ऑफिस कहां है? यूएसए में। इस कंपनी का मेन सर्वर कहां है? यूएसए में। तो डेटा प्रोटेक्शन बिल जो है वो ये कहता है कि अगर आप किसी भारतीय का डेटा प्रोसेस कर रहे हैं, अगर आप किसी भारतीय का डेटा प्रोसेस कर रहे हैं तो उस डेटा को आप outside the territory of India लेकर नहीं जा सकते, आपको इंडिया में ही प्रोसेस करना पड़ेगा, राइट। तो उसका जो स्टोरेज है वो आपको यहीं करना पड़ेगा। तो इस बार क्या हुआ, जैसे ही ये चीजें बोली गई तो अब इसका मतलब है फेसबुक को इंडिया के अंदर भी अपना एक सर्वर लगाना पड़ेगा और वहां पर सारे इंडियंस का डेटा स्टोर करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, इससे फेसबुक को उसकी जो कॉस्ट है वो आ जाएगी। भाई एक जगह पर पूरी बिल्डिंग खरीदो, फिर वहां पर टेक्निकल काम होंगे, सर्वर लगाओ, ठीक है, ये सारी चीजें करने में फेसबुक का खर्चा आएगा। तो इससे क्या है, यहां पर राइटर क्या कहना चाहते हैं, ये कंपनियां जो हैं वो इससे बच रही हैं। और कंपनियां क्या कहती हैं इसको, इसको कहती हैं डेटा इकोनॉमी। ये डेटा की जो अर्थव्यवस्था है ना, यहां पर कंपनियों का अपना पैसा एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है इस बिल में, इस प्रावधान की वजह से, राइट। तो ये भी हो सकता है कि वो जो कंपनी है वो, अ, इंडिया से क्विट कर जाए, बट यूजर इतने ज्यादा हैं। खैर उसका क्या सॉल्यूशन निकलेगा ये तो नहीं पता, बट अभी के लिए ये इसमें ड्रॉबैक है, ठीक है, पहला चीज। दूसरा, दूसरा आप ये समझो यहां पर कि इसमें जो पावर है ना वो पूरी तरीके से किसके पास है, वो है यहां पर केंद्र सरकार के पास। अब आप पूछोगे ये कैसे, देखो इसमें यहां पर राइटर बताते हैं, <clears throat> ध्यान से देखिएगा, limited reach of data protection board. इसका मतलब क्या है, आपको पता है कि यहां पर एक डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड बनाया गया है, ठीक है। इस बोर्ड के अंदर अभी यहां पे प्रावधान क्लियर नहीं है कितने मेंबर्स होंगे, ठीक है, बट ये नियुक्तियां केंद्र सरकार के द्वारा करी जाएगी। प्रोटेक्शन बोर्ड के पास इस प्रो-, सुओ मोटो नहीं है। सुओ मोटो का मतलब अपना मन करा तो केस बुला लिया, अपना मन करने का मतलब है जैसे सुप्रीम कोर्ट है, ठीक है, उसे लगता है कि समाज में, सोसाइटी में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, बहुत दिनों से ये इशू क्रिएट हो रहा है, इसका सॉल्यूशन सरकारें नहीं निकाल रही हैं, तो वो अपना खुद से आगे आके बोल देगी अरे ये मुद्दा उठा के लाइए मेरे पास, हम संज्ञान लेते हैं। तो ये स्वतः संज्ञान लेना, तो ये पावर डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड के पास नहीं है। डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड जो है वो कब काम करेगा, वो कब शिकायतों पर अमल करेगा, जब उसके पास कोई कंप्लेन आएगी या केंद्र सरकार उसको बोलेगी देखो ये कंप्लेन आई है, इस कंपनी ने यूजर्स का डेटा मिसयूज करा है, आप इसको जरा चेक करिए। तो डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड जो है बेसिकली उसका काम क्या है, सारी शिकायतों का निवारण करना, वाद विवाद को सुलझाना। यहां पर जो प्रॉब्लम है, अगर कहीं पर ऐसा पाया जाता है कि कोई कंपनी गलत काम कर रही है, डेटा चुरा रही है या बिना यूजर की परमिशन के डेटा उसका यूज कर रही है, तो यहां पर डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड आएगा। बट वो सुओ मोटो नहीं है, स्वतः संज्ञान नहीं ले सकता। तो ये दूसरा इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक है। राइटर बताते हैं कि ये इसको बदलना चाहिए, ठीक है, इसके पास कुछ पावर देनी चाहिए। पूरी तरीके से अगर केंद्र सरकार के हाथ में आप ये रखोगे ना, तो होगा क्या, केंद्र सरकार का जो निर्णय होगा ना वही ये डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड मानेगा। उसे लगेगा ये कंपनी सही काम नहीं कर रही, ये सही काम कर रही, जबकि दोनों सेम टाइप की काम कर रही होंगी। मगर यहां पर क्या होगा, एक मतलब अनुमान के तौर पर यह बताया जा रहा है कि यहां पर पक्षपात हो सकता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट देखो यहां पर क्या है, राइट टू इक्वालिटी। इक्वालिटी कैसे, राइट टू इक्वालिटी की बात कैसे आती है? देखो दो कंपनीज हैं, एक पब्लिक और एक प्राइवेट। इसके पास भी यूजर्स का डेटा होगा, पब्लिक कंपनी यानी कि गवर्नमेंट की जो कंपनी है, और जो प्राइवेट कंपनीज है इनके पास भी यूजर का डेटा है। बट यहां पर क्या है कि दोनों के प्रावधान अलग-अलग है, तो यहां पर समानता का अधिकार तो नहीं रहा। जो पब्लिक कंपनीज है ना, जब राष्ट्र की सुरक्षा की बात आती है, बड़े सारे संख्या में लोगों का हित जब प्रभावित हो रहा होता है उसकी बात आती है, तो यहां पर डेटा जो है वो बिना यूजर की परमिशन के इन कंपनीज को रखने का अधिकार है। एक आपको पता होगा राइट टू प्राइवेसी, गोपनीयता का अधिकार। 2017 में सत्रह में के एस पुत्तास्वामी केस आया था और उसमें राइट टू प्राइवेसी को क्या बोला गया, यह हमारा फंडामेंटल राइट है, यानी कि मौलिक अधिकार है। तो यहां पर देखो डेटा प्रोटेक्शन बिल में साफ-साफ लिखा हुआ है, जब भी राज्य की सुरक्षा की बात आएगी, कहीं पर कुछ ऐसा देश की अखंडता की बात आएगी, या फिर कुछ ऐसा मुद्दा है जिसमें बड़े स्तर पर लोगों के हित प्रभावित होते हैं, तो उस टाइम पे जो यहां पर राइट टू इंफॉर्मेशन है या राइट टू प्राइवेसी है, इसका हनन करा जा सकता है। और वैसे भी हमारे मूल अधिकार संपूर्ण तो है नहीं, एब्सोल्यूट तो है नहीं, आपातकाल की स्थिति में कई सारे मूल अधिकारों का कुछ समय के लिए निलंबन होता है। तो उसी प्रकार यहां पर भी बोला जा रहा है कि यहां पर जो पब्लिक कंपनीज हैं, यानी कि जो गवर्नमेंट की कंपनीज हैं, वो यूजर से बिना पूछे उनका डेटा ले भी सकती हैं, उनको सूचना नहीं भी दे सकती हैं। तो यहां पर ये क्या हो रहा है, ये राइट टू इक्वालिटी को क्या कर रहा है, वॉयलेट कर रहा है। प्राइवेट कंपनी के पास ये राइट नहीं है, बट ये गवर्नमेंट कंपनीज के पास राइट है, ठीक है, राज्य के हित में या बड़े सारे लोगों का हित प्रभावित हो उस केस में। तो ये तीसरी यहां पर एक प्रॉब्लम देखी जाती है। इसी तरीके से बात करें कि यहां पर जैसे सरकारी जो एजेंसी है उनको क्या करा गया है, इन-, इनसे बाहर रखा गया है कि वो यहां पर अपना अधिकार जमा सकती हैं, बट प्राइवेट कंपनीज ये नहीं कर सकती हैं, ठीक है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगर बात करें कि यहां पर एक वर्ड यूज होता है, इसको खैर तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा, फिड्यूशरी के नाम से, ठीक है, हिंदी में ऐसे लिखते हैं फिड्यूशरी। फिड्यूशरी वो कंपनीज होती हैं जिनके पास डेटा स्टोर होता है, जैसे कि फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप। यहां पर आपका डेटा स्टोर है, आपका फोन नंबर स्टोर होता है, आपके नंबर पे ओटीपी आता है तब आपका व्हाट्सएप इंस्टॉल होता है। ऐसे ही फेसबुक है, ठीक है, इंस्टाग्राम है, तो वहां पर इनके पास जो डेटा स्टोर होता है, तो वो सारी कंपनीज जो अपने पास डेटा स्टोर रखती हैं वो फिड्यूशरी कहलाती हैं। तो ये सारी जो फिड्यूशरीज है ना, इन्हीं के बारे में बात करी जा रही कि इन, इनको स्टोरेज इनको मिलता है, डेटा स्टोर किया, जब इनका पर्पस खत्म हो जाए तो उस डेटा को ये क्या कर दें, डिलीट कर दें। अपने पास ना अनलिमिटेड टाइम तक उस डेटा को रखें ना। कई बार आपने देखा होगा ऐसा होता है कि आप किसी, अ, सोशल नेटवर्किंग साइट पे अपना अकाउंट बनाइए और उसमें अपना अकाउंट डिलीट कर दीजिए, बट वहां पर आपको एक मैसेज आएगा कि आपका जो डेटा है, आपका जो अकाउंट है, वो 15 दिन तक, 20 दिनों तक यहां पे रहेगा, फिर उसके बाद हम इसको परमानेंट डिलीट कर देंगे। अगर आपका विचार बदलता है, आप वापस से आना चाहते हैं, इस, अ, वेबसाइट को यूज करना चाहते हैं, अकाउंट बनाना चाहते हैं, तो आप दोबारा आ सकते हो। तो 15 दिन तक क्या है, वो आपका डेटा वहां पर रखेंगे। अब यहां पर आपसे पूछा तो नहीं गया कि 15 दिन तक डेटा रख सकते हैं कि नहीं रख सकते हैं, उसने केवल एक मैसेज दिखा दिया आपको। तो यहां पर क्या है, अभी हो सकता है कि ये तो आपको भी नहीं पता ना, आपको तो ये सोच के लग रहा है कि 15 दिनों तक डेटा रहेगा फिर उसके बाद डिलीट हो जाएगा। हो सकता है वो 20 दिन तक रहे, महीना भर तक रहे, हो सकता है कि वो अनलिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम तक रहे। तो यहां पर यह बोला जा रहा है फिड्यूशरीज को कि नहीं, ऐसा आप नहीं कर सकते। पहली चीज तो यूजर के कंसेंट के बिना आप डेटा स्टोर नहीं करेंगे। जब यूजर कंसेंट देगा तब आप डेटा उसका प्रोसेस करेंगे, यूज करेंगे, और जिस काम के लिए आपने डेटा मांगा है उसी काम के लिए आप डेटा का यूज करेंगे, किसी दूसरे काम के लिए नहीं। और अगर आपको किसी दूसरे काम के लिए यूज करना है तो पहले परमिशन लेनी पड़ेगी यूजर से, और जैसे ही आपका काम खत्म हो जाएगा वो डेटा वहां से तुरंत डिलीट हो जाना चाहिए, राइट। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं, इनको आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पर देखो, एक बहुत अच्छा पॉइंट राइटर ने यहां पर कवर किया है, वो मैं बताता हूं तुम्हें क्या। यहां पर हम लोग किस चीज के टाइप के डेटा की बात कर रहे हैं, पर्सनल डेटा की। पर्सनल डेटा से किसी भी व्यक्ति की पहचान हो सकती है, और जबकि नॉन पर्सनल जो डेटा होता है इससे नहीं हो सकती पहचान। यही तो मतलब हुआ इस चीज का। राइटर ने यहां पर एक ट्विस्ट कर दिया। क्या ट्विस्ट कर दिया? उन्होंने बोला कि हमें अगर कई सारे नॉन पर्सनल डेटा पता हो ना, तो इससे भी हम व्यक्ति की पहचान कर सकते हैं, उससे हमें उस व्यक्ति के बारे में बहुत सारी चीजें पता लग सकती हैं। देखो राइटर यहां पर एक केस स्टडी लेते हैं। यहां पर देखो, देख पा रहे होगे तुम, Uber rides in New Delhi. इन्होंने यहां पर एक केस स्टडी ली। उन्होंने यह बताया कि जैसे आपको कहीं पर भी जाना है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आप एक्स पे हो और आपको वाई में जाना है, आप क्या करते हो, उबेर, ओला, जो भी ड्राइविंग ये एप्स होती हैं, आप इनका यूज करते हो, ठीक है। अभी इनके, इनमें अकाउंट बनाने के लिए आपको क्या फोन नंबर वगैरह डालना पड़ता है, नाम डालना पड़ता है, ये सब होता है। अभी आपने अपनी कैब मंगा ली, ठीक है, और कैब से आप एक्स से वाई तक गए। अगर इस चीज से केवल आपके बारे में यह पता लगता है, पहली चीज तो आपका जो भी फोन नंबर, अकाउंट डिटेल आप डालते हो वो पता लग जाता है। दूसरा, आपके बारे में यह चीज पता लगती है कि आप कहां से चढ़े हो कैब में, ठीक है, कहां पे आप उतरे हो, ये सारी इंफॉर्मेशन पता लगती है। अभी इससे यह पता लगता है कि जैसे मान लो अगर कोई व्यक्ति एक्स से वाई तक रेगुलर विजिट करता है और वो कहीं जॉब करने वाला है, तो उससे यह पता लगता है देखो ये सिद्धार्थ नाम का व्यक्ति है, वो यहां पर एक्स से कैब करता है, वाई तक डेली जाता है, है ना, हफ्ते में पांच दिन जाता है। तो अभी उससे पता लग जाएगा कि ये व्यक्ति जाता कहां है डेली, ये व्यक्ति रहता कहां है, कहां से ये कैब करता है, ठीक है, उसका फोन नंबर क्या है, उसका अकाउंट क्या है। हाँ, बैंक अकाउंट नंबर आपको यहां पता नहीं लग पाता है, वो एक अलग चीज है, बट ये जो नॉन पर्सनल डेटा है, अगर इसका आप एक कलेक्शन करो तो इससे भी आप उस व्यक्ति तक पहुंच सकते हो। तो राइटर यहां पे कहते हैं कि ये ना एक अपने आप में एक मिथ है, एक, अ, मतलब भ्रम है कि नॉन पर्सनल डेटा अगर पता है तो हम उसकी पहचान नहीं कर सकते, जबकि हम कर सकते हैं, ठीक है। उसमें भले ही देर लगेगी, बहुत सारा नॉन पर्सनल डेटा चाहिए होगा, बट उससे उस व्यक्ति तक पर्टिकुलर पहुंचा जा सकता है, ठीक है। तो ये राइटर का यहां पर एक नया पॉइंट इन्होंने ऐड किया है, तो मुझे लगा ये मैं तो बता देना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज याद रखेंगे। पहली चीज यहां पर, अ, ओनली प्रोटेक्ट पर्सनल डेटा, यहां पे राइटर उस चीज को काट देते हैं कि गलत जवाब। आपने कहा हम नॉन पर्सनल डेटा से भी पर्सनल तक पहुंच सकते हैं। यहां पर आया जो दूसरी प्रॉब्लम है, राइटर बताते हैं कि यहां पर जो डेटा बोर्ड है उसके पास सुओ मोटो नहीं है, अपने आप से कोई केस मंगाने की शक्ति नहीं है, और इनकी जो नियुक्ति वगैरह होगी इसको भी नहीं क्लियर करा गया है। तो अल्टीमेटली पावर किसके पास आ रही है? गवर्नमेंट के पास, ठीक है। डेटा इकोनॉमी का मतलब है, राइटर यहां बता रहे हैं कि जो कंपनी विदेश में रहती है वहां पे सर्वर लगा है, बट अब उसको क्या है कि इंडिया का पर्सन का डेटा अगर वहां पे लेके जा रही है तो यहां पर गवर्नमेंट बोल रही है कि उनका डेटा आप इंडिया के अंदर ही स्टोर करो, तो उनको यहां पर सर्वर लगाना पड़ेगा, तो उसको कॉस्टली पड़ेगा ये चीज, ठीक है। तो ये था इस पूरे आर्टिकल का सार जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया। सारी चीजें लिख भी दी हैं तो आपको ये समझ में आ जाएगा।
जीएस का थर्ड पेपर पेज नंबर 10, थर्ड में आप हम लोग साइंस और विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की बात करते हैं। तो यहां पर आपको पता है नो क्विक फिक्स, ये बेसिकली किसकी बात कर रहा है, एनआरएफ की, नेशनल <clears throat> जो रिसर्च फाउंडेशन है उसकी बात कर रहा है। आपको पता है कि एनआरएफ जो है इसका भी बिल आ चुका है। तो एनआरएफ बेसिकली ये है क्या, ये एक बॉडी है। बॉडी का मतलब होता है ये एक निकाय है। ये निकाय क्या काम करेगा, इसके नाम में ही आ रहा है रिसर्च, ठीक है। आर से हम लोग क्या बोल रहे हैं, रिसर्च, ठीक है। और रिसर्च की हिंदी क्या हो रही है, शोध या अनुसंधान। तो बेसिकली ये एक इंडिया में ऐसा निकाय बनाया जा रहा है जो केवल और केवल फोकस करेगा रिसर्च करने में, डेवलपमेंट करने में, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का, ठीक है, सोशल प्रॉब्लम्स का, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब देखो ये आर्टिकल क्या है, पहले मैं तुम्हें वो बता देता हूं। यहां पर बोल रहे हैं कि India's private sector must be incentivized to see value in invention. मतलब यहां पर देखो क्या हुआ, एनआरएफ जो बिल आया ना, इसमें ऐसा बोला गया कि पचास हजार करोड़ रुपए ये अगले आने वाले पांच वर्षों में, यानी कि 2023 से लेकर 2028 तक ये सरकार जो है इसके लिए बजट का आवंटन कर दिया है। क्यों भाई? क्योंकि इसलिए कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो भारत जो है अभी भी दूसरे देशों से इंपोर्ट करता है, और वो इतनी क्रूशियल चीज है, इतनी क्रिटिकल चीज है कि कल को अगर किसी देश के साथ हमारा जो है वो अनबन होती है, तो अगर उसने सप्लाई बंद कर दी या वर्ल्ड में सप्लाई चेन प्रभावित हुई, तो ऐसी क्रिटिकल चीज है कि उसका होना हमारे लिए बहुत जरूरी है। उदाहरण के तौर पर सेमीकंडक्टर, लिथियम, जेट इंजन्स, है ना, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो बहुत क्रिटिकल हैं, किसी भी देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक बार सप्लाई चेन रुकी तो इस देश में हाहाकार हो सकता है। तो हमारे पास ये हम इंपोर्ट क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम बना नहीं पाए। हम बना क्यों नहीं पाए? क्योंकि हमने एजुकेशन तो अच्छी ले ली, बट एजुकेशन में जहां पर रिसर्च की बात आती है वहां पर हमने अच्छा काम नहीं किया। राइटर यहां पर देखो बताते भी हैं कि हमने ना आज तक अपना केवल 0.6% से लेकर 0.8% अपने जीडीपी का खर्च करा है। उदाहरण के तौर पर अगर 100 रुपए जीडीपी है तो एक रुपए भी खर्च नहीं हुआ है पूरी तरीके से शोध करने में। अब जितने बड़े-बड़े आईआईटीज हैं, एनआईटीज हैं या और भी जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां पर लोग पीएचडी वगैरह करने जाते हैं, बट शोध की जब बात आती किसी चीज में लग के शोध करना, उसके लिए भाई फंडिंग चाहिए, पैसा। अभी आप देखो चंद्रयान 3 हमने लॉन्च करा, इसके पहले का जो चंद्रयान था वो 2, हम ये चंद्रयान 3 क्यों बना पाए? क्योंकि हमने ये लगातार शोध का मतलब क्या होता है, टेस्टिंग करते रहना। हमने चंद्रयान 2 जब लॉन्च किया, लास्ट मोमेंट पर जाके वो असफल हो गया, बट उससे भी हमें बहुत सारी चीजें सीखने को मिली। उसके बाद सरकार ने वापस से बजट एलोकेट किया, हमने चंद्रयान 3 बनाया, अब उसको लॉन्च किया।
तो कहने का मतलब यह है कि जो शोध है ना वो पैसा मांगता है, क्योंकि उसमें करने होते हैं आपको एक्सपेरिमेंट, प्रयोग, उसमें लगती है फंडिंग। तो यहां पर सरकार ने इस बात को ध्यान में रखते हुए पचास हजार करोड़ अगले पांच वर्षों के लिए एलोकेट कर दिया। बट यहां पर ये जो पचास हजार करोड़ रुपए है ना, इसमें सरकार ने क्या बोला है, इसमें सरकार ने बोला है भाई साहब रुकिए, यहां पर पूरा पैसा यहां पर सरकार नहीं देगी, इसका कुछ पोर्शन और बहुत ज्यादा पोर्शन, लगभग लगभग छत्तीस हजार करोड़ के आसपास का जो पैसा है वो प्राइवेट कंपनीज देंगी। यानी कि यहां पर द्वार खोले हैं, प्राइवेट कंपनीज को इनवाइट करा है कि आप आइए, इस चीज में इन्वेस्ट करिए, रिसर्च में इन्वेस्ट करिए। ठीक है, यहां तक की कहानी समझ में आई, यहां तक समझ में आ गई। अब देखो यहां पे अब सरकार ने इसमें वर्ड यूज करा है इंसेंटिवाइज्ड, मतलब मेरी कंपनी है, ठीक है, एक्स वाई जेड, मैंने क्या करा, मैंने फंडिंग करी उदाहरण के तौर पे सेमीकंडक्टर बनाने के लिए। ठीक है, अभी मैं क्या कर रहा हूं, पांच छह व्यक्तियों को, बड़े-बड़े जो साइंटिस्ट थे उनको मैंने रखा और उनको पूरा एक लैब बना के दी, उसमें एकदम स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटी है, हर चीज की सुविधा है, और उनका काम केवल यह है सेमीकंडक्टर का विकास करना, और पूरी ये जो फंडिंग है ये मेरे द्वारा करी गई है। अब यहां पर जब सेमीकंडक्टर बन जाएगा ना, तब सरकार क्या करेगी, मुझे इंसेंटिवाइज करेगी, मुझे पुरस्कार देगी। किस चीज का पुरस्कार? हो सकता है कि वो मुझे टैक्स में बेनिफिट दे दे, हो, <coughs> हो सकता है कि वो मेरे इलेक्ट्रिसिटी बिल में बेनिफिट दे दे, हो सकता है जब मेरे प्रोडक्ट्स बिकें उसमें जो जीएसटी वगैरह लगता है उसमें बेनिफिट दे दे। तो किसी ना किसी तरीके से मुझे मॉनिटरी बेनिफिट मिलेगा, मौद्रिक सहायता मिल जाएगी सरकार की तरफ से। तो अब ये हमें भी करने में अच्छा लगेगा कि हमने पैसा लगाया बट सरकार ने हमारी यहां पर हेल्प करी, सरकार ने हमें पुरस्कृत किया। तो इससे क्या होगा, जितने भी प्राइवेट एंटरप्रेन्योर है ना, जितने प्राइवेट प्लेयर हैं, वो सब इस दिशा की तरफ आकर्षित होंगे कि हमें भी पैसा लगाना है, हमें पैसा लगाना है। ठीक है, तो यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जान लीजिएगा, जो एनआरएफ है ना, इसका जो भी बजट एलोकेशन पचास हजार करोड़ रुपए हुआ है, ये पूरा सरकार नहीं देगी। इसमें मैक्सिमम पोर्शन प्राइवेट प्लेयर्स देंगे, थोड़ा पोर्शन सरकारें देंगी। अब जितने भी स्टेट के अंदर राज्य के विश्वविद्यालय हैं जहां पर ये लैब्स वगैरह हैं, तो वहां पर उनकी लैब्स को और अच्छा बनाना, वहां पर जो पीएचडी स्टूडेंट्स हैं या फिर जो शोध करने में इंटरेस्टेड हैं, जो भी वैज्ञानिक हैं, उनको फंडिंग करना, उनको अच्छे से अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कराना, जिससे कि वो अपनी फील्ड में शोध कर सकें, राइट। तो ये चीज है। अब यहां पर बोला गया कि जीरो से छह परसेंट, केवल पॉइंट सिक्स से लेकर पॉइंट एट परसेंट हम अपनी जीडीपी का खर्चा कर रहे हैं, एक रुपए भी खर्च नहीं कर रहे हैं। और जबकि दूसरे देशों का उदाहरण लिया गया कि चाइना का, यूएस का, इजराइल का, तो इनका, इनका योगदान और ज्यादा है। आप देखोगे कि प्राइवेट सेक्टर का कंट्रीब्यूशन यहां पर सत्तर परसेंट के आसपास है। ठीक है, यानी कि सौ रुपए अगर सरकार खर्च करती है तो उसमें सत्तर रुपए प्राइवेट कंपनीज खर्च करती हैं, सरकार को केवल तीस रुपए खर्च करने पड़ते हैं।
जबकि इंडिया में अभी के लिए जो प्राइवेट कंपनीज हैं वो केवल 36%, यानी कि 100 रुपए में 36 रुपए प्राइवेट से आ रहा है, बाकी सरकार कर रही है। तो फिर देखो तभी रिसर्च हो नहीं पा रहा, शोध हो नहीं पा रहा, ठीक है, क्योंकि सरकार को क्या है, अकेले बहुत सारी योजनाएँ हैंडल करनी है, किसानों को देखना है, वृद्धों को देखना है, जो हमारे वंचित वर्ग हैं उनको देखना है, तो दुनिया भर की जो सामाजिक योजनाएँ हैं वो सरकार चला रही है। अब उसके पास भी बजट की कहीं ना कहीं कमी होती है, डिफेंस बजट भी देखना है, सारी इकोनॉमी को देखना है, तो यहां पर अगर प्राइवेट प्लेयर आते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और इसी के लिए एनआरएफ बिल जो है इसको लाया गया। तो एनआरएफ पूरी एक बॉडी बनाई जाएगी जहां पर जो केवल और केवल किस चीज पे काम करेगी, शोध पे, ठीक है। तो देखो ये ध्यान से, तो ये इस पूरे आर्टिकल में था। और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो, यहां पर यह बताया गया कि कंपनी का सीएसआर होता है। सीएसआर का मतलब क्या होता है, corporate social responsibility. Corporate social responsibility इसका मतलब क्या है, जैसे मेरी बिस्किट बनाने की कंपनी है, ठीक है, मैं 100 रुपए कमाता हूं, तो इस 100 रुपए में मैं क्या करता हूं, 10 रुपए खर्च करता हूं, समाज को दे देता हूं। कैसे? उसकी एजुकेशन के लिए मैंने कुछ स्कूल खुलवा रखे हैं, ठीक है, वहां पर मैं, अ, मैंने कोई हॉस्पिटल खुलवा रखा है, मैंने कोई अनाथालय खुलवा रखा है, मैंने कोई वृद्धाश्रम खुलवा रखा है, ठीक है। तो ये जो काम मैं करता हूं, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सामाजिक उत्तरदायित्व का, समाज के प्रति, वही समाज जो मेरे बिस्किट खरीदता है, जो मुझे प्रॉफिट देता है, जो मुझे पैसा देता है, तो मेरा भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अपने प्रॉफिट का कुछ हिस्सा मैं उस समाज की भलाई के लिए लगा दूं, पेयजल की व्यवस्था कर दूं, ठीक है, एजुकेशन में कर दूं। तो ये होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। यहां पर बोला गया कि मान लो 100 रुपए में से 10 रुपए मैं इसमें खर्च करता हूं, तो ये एक, अ, सर्वे हुआ था फाइनेंशियल ईयर 2022 का, उसमें ऐसा बोला गया कि चौदह हजार, साढ़े चौदह हजार मान लो राउंड फिगर में, साढ़े चौदह हजार जो इतना रुपया होता है, ये सीएसआर की जो कंपनीज होती है ना, तो कंपनी का जो सीएसआर होता है उसमें खर्च करती हैं। जैसे कि यहां पर देखो एजुकेशन है ना, हेल्थ केयर, सैनिटाइजेशन, सफाई व्यवस्था, पेयजल, ठीक है, स्वच्छता, इन सब में खर्च करते हैं। बट यहां पर क्या होता है कि मैक्सिमम कंपनी, अब मान लो मेरी कंपनी गुजरात के अहमदाबाद में है, तो मैं क्या करूंगा कि मैं उतने क्षेत्र में ही जो, अ, एक कंपनी, कभी-कभी आपने देखा होगा कंपनी के ऑफिस होते हैं पास में ही लोग अपनी कॉलोनी बना के रहते हैं, ठीक है, उसमें कंपनी का ही इंप्लॉय रह रहा होता है उस कॉलोनी में। तो कंपनी क्या दिखा देती है कि हम सीएसआर तो कर रहे हैं, अभी सीएसआर वो किसके लिए कर रही है, अपने एम्प्लॉय के लिए, अपनी कम्युनिटी के लिए, तो ये गलत है, ठीक है, दूसरे समाज के लिए आप क्या कर रहे हो, राइट। तो यहां पर यही बोला जा रहा है कि जब इतनी स्पेंडिंग यहां पर हो रही है तो अब कंपनीज को क्या करा जाएगा, यहां पर आकर्षित करा जाएगा। अब आप सोचोगे कोई कंपनी क्यों यहां पर आके पैसा लगाएगी, वो तो प्रॉफिट कमाएगी, अपना बिजनेस और बढ़ाएगी, बट यहां पर इसीलिए तो ये, ये यहां पर ये प्र-, प्रसाद जो है वो दिया जा रहा है ना इंसेंटिवाइज का, कि सरकार ने बोला है आप आइए हम आपको इंसेंटिवाइज करेंगे ना।
हम आपको टैक्स माफ करेंगे, हम आपको एक्स्ट्रा पैसा दे देंगे, कुछ सब्सिडी प्रोवाइड करा देंगे और आपके लिए जीएसटी वगैरह जो भी है वो माफ करा देंगे, ठीक है। तो ये भू जो लैंड टैक्स है वो खत्म करा देंगे। तो यहां पर कंपनी का तो प्रॉफिट है कहीं ना कहीं कि भाई हम, हम अगर शोध में पैसा लगाएंगे तो अल्टीमेटली हमें कोई पैसा वापस रिटर्न में मिलेगा, ठीक है। तो इससे क्या है कि रिसर्च और जो, अ, डेवलपमेंट की फील्ड है, प्राइवेट सेक्टर का इस पे योगदान बढ़ेगा और यहां पर जो प्राइवेट सेक्टर है उसको इंसेंटिवाइज सरकारें करेंगी। तो ये था ये पूरा आर्टिकल। थोड़ा सा इसका जो स्टैटिक पोर्शन है उसको देख लेते हैं कि व्हाट इज एनआरएफ। तो एनआरएफ मैंने आपको बताया कि क्या था। इसके पहले ना सर्ब था, 2008 में इसको बनाया गया था, जिसको क्या बोलते हैं, विज्ञान एवं इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड, है ना, science and engineering research board, 2008 में। इसका काम था शोध का। ऐसा नहीं है, देखो कथन के फॉर्म में आएगा कि क्या एनआरएफ पहली संस्था है जो भारत में ये काम कर रही है, नहीं, एनआरएफ से पहले भी एक संस्था थी, बट अब इसको यहां पर समाप्त कर दिया गया। अब यहां पर नई बॉडी का निर्माण करा गया जिसको एनआरएफ बोल रहे हैं, ठीक है। तो इसको याद रखेंगे। अब यहां पर है क्या, देखो ये तीन इसके ऑब्जेक्टिव हैं, इसको याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, सरल शब्दों में समझाता हूं। पहला, इसमें यह बोल रहे हैं ना कि पहली इसका काम क्या है भाई, शोध करने का। कभी-कभी हमें क्या लगता है कि शोध केवल विज्ञान में होता है, ठीक है, केवल टेक्नोलॉजी में शोध है, नहीं। यहां पर यह बात क्या कर रहे हैं, कला के क्षेत्र में, क्रिएटिविटी के क्षेत्र में, ठीक है, ये सब क्या हो रहा है। अभी किसी ने कोई बहुत अच्छी किताब लिख दी तो ये भी तो उसने कला के क्षेत्र में एक शोध किया ना। किसी ने जैसे मथुरा कला, गांधार कला, ये सब कलाएं होती, तो किसी ने इसको बनाया, ठीक है, किसी ने अपनी नई तरीके की शैली को जन्म दिया, तो ये उसने शोध किया। समाज के अंदर जो प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि उदाहरण के तौर पे, अ, आप समझ लो कि, अ, पेयजल की समस्या है। अभी पेयजल को, दूषित जल को कन्वर्ट करना है पेयजल में, क्या कोई ऐसा इक्विपमेंट बना दें तो उससे क्या है, पेयजल की समस्या को सॉल्व कर सकता है। दिल्ली के आसपास पराली जलाने की समस्या होती है, ठीक है, तो सर्दियों में आप देखो किस तरीके से धुंध ऐसा छा जाता है, तो अभी किसी ने एक ऐसी डिवाइस बना दी कि उस धुंध को क्या करेगा, हटा देगा। या फिर जो पराली की समस्या है, पराली जलाने की बजाय किसान जो है उसका और दूसरा अल्टरनेटिव सॉल्यूशन क्या निकाल सकते हैं। तो हमारे समाज की भी जो प्रॉब्लम्स होती है ना, इन पर भी क्या होगा, शोध। तो शोध होना है दोनों चीजों में, एक तो साइंस के क्षेत्र में जो बेसिक साइंस है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, और दूसरा सामाजिक जो प्रॉब्लम्स हैं। यहां पर बोला गया है शोध हम इस चीज में भी करेंगे कि नेशनल प्रायोरिटी क्या है, राष्ट्रीय की प्राथमिकताएं क्या है। जैसे हमारी पहली प्राथमिकता है स्वच्छ ऊर्जा की, कोयला हमको चरणबद्ध तरीके से खत्म करना है, पेट्रोल डीजल हमको चरणबद्ध तरीके से खत्म करना है, क्योंकि इनसे निकल रहा है CO2 green house gases, वो कर रही है ग्लोबल वार्मिंग। तो हमें स्वच्छ ऊर्जा पे काम करना है। क्या हम ऐसे सोलर पैनल बना सकते हैं जो अत्यधिक मात्रा में सौर ऊर्जा को ग्रहण करें और उसको विद्युत में कन्वर्ट करें। हम विंड टरबाइन बना सकते हैं, हम ज्वारी ऊर्जा को यूज कर सकते हैं, भूतापी ऊर्जा को यूज कर सकते हैं, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए क्या-क्या इक्विपमेंट बना सकते हैं, राइट। बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे अच्छा कर सकते हैं, ठीक है, बेहतर परिवहन कैसे कर सकते हैं, स्वास्थ्य सुविधा सस्ती से सस्ती कैसे कर सकते हैं। एक व्यक्ति है उसको बहुत कोई मेजर प्रॉब्लम है, बट उस मेजर प्रॉब्लम का इलाज महानगरों में होता है, वहां पर बड़ी खर्चीले मशीनें आती हैं, तो क्या हम उस मशीन की कॉस्ट को कम कर सकते हैं किफायती दर पे, राइट। और तीसरा इसका मेन काम क्या है, फंडिंग बढ़ाना, और वो भी कहां से, सरकारी और निजी क्षेत्र दोनों से यहां पर फंडिंग को बढ़ाना। तो पहला काम है यहां पर, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो नेचुरल साइंस है इसके अलावा सोशल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, दूसरा नेशनल प्रायोरिटीज की जो प्रॉब्लम्स है उनको भी सॉल्व करना, और यहां पर तीसरा काम क्या है, फंडिंग को इंक्रीज करना, right. Department of science tech में ये आएगा, इसको याद रखिएगा। अब ये बॉडी है तो इसमें मान लो ये है एनआरएफ, ठीक है, तो इसमें दो बॉडीज हैं, एक तो गवर्निंग बॉडी है जो यहां लिखा हुआ है शासी निकाय, ये क्या करती हैं, ये पॉलिसी बनाने का काम करती हैं, और दूसरी क्या है, कार्यकारी निकाय है, ठीक है, ये इन पॉलिसी को लागू कराने का काम करेंगी। जो इसके चेयरमैन है वो कौन है, प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष रहेंगे। उपाध्यक्ष कौन होगा इस एनआरएफ का, तो इसमें दो मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर ऑफ साइंस और यहां पर मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, यानी कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के जो मंत्री उस समय होंगे वो, और प्लस शिक्षा मंत्रालय के मंत्री, और जो भी प्रधानमंत्री भारत का रहेगा वो इसका अध्यक्ष रहेगा। तो पीएम क्या रहेंगे, अध्यक्ष, और ये उपाध्यक्ष में दो व्यक्ति रहेंगे, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। चलो जीएस का थर्ड पेपर, यहां पर पेज 11, पेज 11 का मतलब है सबसे The Hindu का एकदम लास्ट पेज, उसमें साइंस का पेज आने लगा है। उसमें देखो यहां पर क्या चीजें आई है ना, सेंटर ने यहां पर जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है, स्वास्थ्य मंत्रालय, ठीक है, उसने ये चीज बोली है, क्या बोली है देखो, बड़े ध्यान से समझिएगा। ये है सेंटर गवर्नमेंट, ठीक है, यहां पर है स्टेट गवर्नमेंट। ऐसा बोला जाता है कि देखो भाई, सेंटर गवर्नमेंट से सौ रुपए निकलता है स्टेट गवर्नमेंट को, बड़े ध्यान से सुनिएगा, सेंटर गवर्नमेंट सौ रुपए देती है स्टेट गवर्नमेंट को, किस चीज के लिए, कि अपने राज्य में स्वास्थ्य सुविधाओं को और अच्छा करिए, आप बहुत बेहतर करिए। अच्छा, स्टेट गवर्नमेंट का भी अपना बजट होता है, आप जिस भी राज्य में रहते होंगे हर साल हर वो राज्य अपना बजट निकालता है, जैसे केंद्र सरकार का हर साल आता है, हर साल आपके राज्य का बजट आता है, तो उस बजट में भी स्वास्थ्य सुविधाओं के ऊपर जो खर्च होता है उसका क्या करा जाता है, आवंटन करा जाता है।
यहां पर यह कहा जाता है कि ये जो सौ रुपए यहां पर दिए गए ना, सेंटर ने दिए इनको एक्स्ट्रा खर्च करने के लिए, तो इसको ना चेक करा जाए, चेक करा जाए कि स्टेट गवर्नमेंट ने इसका कितना भाग खर्च किया स्वास्थ्य सेवाओं में और बेसिकली प्राइमरी हेल्थ केयर में। तो यहां पर चार राज्यों के अंदर एक सर्वे होता है, तमिलनाडु, केरला, हरियाणा और बिहार। तमिलनाडु, केरला, हरियाणा, बिहार, इन चार राज्यों में सर्वे में यह पाया गया कि ये राज्य जो है ना वो अपना बजट तो निकालते ही हैं, बट जो सेंटर पैसा देता है उन सबसे मिला के इनके हेल्थ में ना बहुत सुधार हुआ है। दो चीजों में मैक्सिमम सुधार देखा गया है। कौन कौन सी दो चीजें हैं? पहला है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, यानी कि जो शिशु मृत्यु दर होती है ना, उसमें कमी, जो कि बहुत अच्छी बात है। और दूसरा यहां पर देखा गया कि जो पब्लिक की स्पेंडिंग है हेल्थ में, स्पेंडिंग का मतलब क्या है, वो भी कम हुई है। इस, इसका मतलब क्या है, देखो मान लो मैं हूं, मेरा पांच लोगों की फैमिली है, ठीक है, अकेले मैं उसमें कमाने वाला हूं। सडनली कोई भी मेरी फैमिली में बीमार पड़ जाता है तो इसका पूरा बर्डन मेरे ऊपर आ जाएगा। अभी हमने क्या है, मान लो मेरी सैलरी है सौ रुपए महीने की, इस सौ रुपए में बीस रुपए जो है वो खाने पे खर्च होता है, ठीक है, दस रुपए बिजली का बिल आ जाता है, बाकी पंद्रह पंद्रह रुपए खर्च होता है कपड़े लत्तों में। इस तरीके से सारा खर्चा एक व्यक्ति का डिवाइडेड होता है हर महीने का। बट सडनली कोई उस व्यक्ति के परिवार में बीमार पड़ जाए तो अभी क्या है, यहां पर इससे एक्स्ट्रा पैसा निकल रहा ना, मान लो पचास रुपए निकल गया केवल उसकी दवाई में, ठीक है, डॉक्टर की फीस में, दवाइयों में, सारी चीजों में। तो अब यहां पर ये सब पैसा जा कहां से रहा है, ये मेरी जेब से जा रहा है ना। तो अगर राज्य सरकार मेरी हेल्प कर दे तो क्या होगा, ये पचास की जगह मान लो मेरी तरफ से बीस ही गया, तीस रुपए राज्य सरकार ने अपनी तरफ से दे दिए, कोई एक ऐसी योजना ले आई, तो ये, ये मेरे पास सेविंग रहेगी ना, फिर मैं यही पैसे से कुछ दूसरी चीजें भी कर सकता हूं, अपने परिवार को और सपोर्ट कर सकता हूं, अपने बच्चों को एजुकेशन अच्छी दिला सकता हूं, अपने घर वालों को हेल्थ सर्विस अच्छी दिला सकता हूं, मार्केट में जाके और चीजें खरीद सकता हूं। जब मैं मार्केट जाके चीजें खरीदता हूं ना, तभी चीजों की डिमांड बढ़ती है। इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना, जब व्यक्ति की जेब में पैसा होता है तो उसकी परचेजिंग पावर होती है, उसके पास क्रय शक्ति होती है, वो मार्केट में जाके सामान खरीदेगा, उस सामान की डिमांड है। अब जो कंपनी है वो सामान बनाएगी, जब कंपनी सामान बनाएगी तो लोगों को रोजगार मिलेगा, राइट। मगर मेरे पास पैसा ही नहीं मेरी जेब में, मैं सड़क पे निकल रहा हूं, चीजें देख रहा हूं, खरीद कुछ नहीं रहा हूं। तो जब खरीद नहीं रहा हूं तो यहां पे डिमांड ही नहीं हो रही उस प्रोडक्ट की। जब डिमांड नहीं हो रही तो कंपनी बना रही नहीं, कंपनी जब बना रही नहीं, बनाई बनाएगी नहीं तो क्या होगा, लोगों की जो जॉब है वो क्या होगी, जाएगी।
तो यहां पर मेरे पास पैसा रहना बहुत जरूरी है, मेरी सेविंग्स है, हम किसी से लोन लेके अपनी हेल्थ सर्विस को करेंगे तो और ज्यादा बर्डन हो जाएगा। तो यहां पर यह बोला गया कि जब केंद्र सरकारें राज्य सरकारों को हेल्प कर देती है ना, तो दो चीजों में ये चार राज्यों में बहुत अच्छी स्थिति देखी गई। तो यहां पर पब्लिक स्पेंडिंग, मतलब पब्लिक की स्पेंडिंग किसमें, हेल्थ में, वो कम हुई है। पब्लिक हेल्थ में स्पेंड कम कर रही है क्योंकि सरकार का वहां पर क्या है, उसने अपना सपोर्ट दे रखा है, तो ये अच्छी बात है। अब पब्लिक के पास जो पैसा है वो किसी अदर सेक्टर में जा सकता है, राइट। और यहां पर शिशु मातृ दर भी कम देखी गई है। बट यहां पर प्रॉब्लम क्या है ना, जैसे मैंने आपको जो lecture की शुरुआत में बताया कि स्टेट गवर्नमेंट को जो पैसा दिया जाता है ना, तो फिर पैसा वो खर्च होना चाहिए। जैसा कि यहां पर आप देखोगे एक मानक भी लिखा हुआ है कि आठ परसेंट टोटल स्टेट बजट का। अब इन्होंने स्टेट बजट का मान लो निकाला हुआ है इन्होंने एक हजार रुपए, ठीक है, तो अभी यहां पर बात करी जा रही है अस्सी रुपए, इसमें से ये किसमें खर्च करेंगे, स्वास्थ्य में। अगर ये अस्सी रुपए स्वास्थ्य में खर्च करते हैं तब तो सेंट्रल गवर्नमेंट इनकी हेल्प करे, अदरवाइज तुम अपने बजट से पैसा नहीं खर्च कर रहे हो, फिर तुम हमसे उधार ले रहे हो, राइट। तुम, तुम्हारे पास जो नोट्स मैं तुम्हें लिखवा रहा हूं तुम वही नहीं पढ़ रहे हो और तुम एक्स्ट्रा नोट्स की डिमांड कर रहे हो, तो ये चीज है। तो यहां पर फिर भी सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर रही है, इनकी हेल्प कर रही है, और इससे ये चार राज्यों की जो रिपोर्ट थी वो काफी अच्छी देखी गई, राइट। जीएस का सेकंड पेपर पेज नंबर बारह। अब यहां पर सेकंड पेपर का मतलब है अंतरराष्ट्रीय संबंध, इंटरनेशनल रिलेशन। देखो क्या हुआ, दो तीन दिन पहले की न्यूज है, आपको पता ही चल गया होगा। कर्च ब्रिज, ठीक है, मैपिंग की दृष्टि से तो द मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस बार प्रीलिम्स में यूक्रेन पे डायरेक्ट प्रश्न आया था। कर्च ब्रिज अटैक सिग्निफिकेंट, देखो यहां पर बोला गया है कि कर्च ब्रिज पे अटैक हुआ। अभी सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेसिक से। आप देखोगे कि ये क्रीमिया है, ठीक है, ये रशिया का पार्ट है। अगर क्रीमिया को आप देखोगे तो फॉर एग्जांपल ये क्रीमिया है, तो क्रीमिया का ये दक्षिण पार्ट है, ठीक है, एकदम लास्ट वाला पार्ट है, और ये रशिया है। दो हज़ार चौदह में रशिया ने क्रीमिया को हड़प लिया, यूक्रेन से छीन लिया। हालांकि बहुत समय पहले सब एक ही पार्ट था यूएसएसआर का, बट उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद सब अलग-अलग राज्य बन गए। तो यहां पर दो हज़ार चौदह के बाद से क्या हुआ, क्रीमिया पे इसने कब्जा कर लिया। अब ये है क्रीमिया, ये है यूक्रेन, ठीक है, टच है इससे, बट यहां पर देखो ये इस, इससे सीमा तो बना रहा है, बट क्रीमिया से रशिया, यानी कि अगर ये रूस में लिख रहा हूं तो इसके बीच में क्या आता है, ये आता है समुद्र, ये आता है पानी। तो अगर तुम्हें यूक्रेन पे उसके दक्षिणतम भाग को अपने कंट्रोल में रखना है और क्रीमिया को अपने कंट्रोल में रखना है, तो तुम्हें यहां से यहां तक का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा करना पड़ेगा। तुम जब चाहो तब यहां पर वेपन्स पहुंचा दो, तुम जब चाहो तब यहां पर सेना को पहुंचा दो।
अगर तुम्हारा, तुमने भले ही इस पे कब्जा कर लिया, बट अगर तुम्हारी देश की कनेक्टिविटी इससे नहीं अच्छी है तो कल को यूक्रेन वापस से इस पे कब्जा कर लेगा। इसको मद्देनजर रखते हुए यहां पर 2018 से 2018 से पहले मतलब इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करा था पुतिन ने, और 2018 में इसको ओपन करा गया। इसी को बोला गया कर्च ब्रिज। टोटल लेंथ इसकी देखोगे 19 किलोमीटर की है और ये इस तरीके से क्रीमिया को रूस से कनेक्ट करता है। अब जितनी मैंने लोकेशंस हाईलाइट करी हैं मैं एक बार दिखा देता हूं, ये सारी तुम्हारी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Sea of Azov, Taman Bay, Kerch Strait, इसी के पास कर्च स्ट्रेट जल संधि है, यहां पे आपको काला सागर देखने को मिलेगा। तो ये आपको इंपॉर्टेंट चीजें याद रखनी है। इंपॉर्टेंट केवल ये नहीं है कि ये ये ब्रिज है, इंपॉर्टेंट ये है कि फोर लेन का ब्रिज है, चालीस हजार व्हीकल्स पर डे। इसी के साथ साथ यहां पर आप पैरेलल में आप देखोगे रेलवे ब्रिज भी है, तो रोड और रेलवे ब्रिज इंपॉर्टेंट है और रशिया से एकमात्र क्रीमिया को कनेक्ट करने वाली चीज है। तो अभी यहां पर आप देखोगे कि अगर इस चीज को यूक्रेन तोड़ दे, काट दे, तो रसद सामग्री जो है, सामान जो है, खाने पीने का सामान है, रक्षा वस्तुएं हैं, सेनाएं हैं, वो यहां पर बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी रशिया को। और यही हुआ। दो से तीन दिन पहले एकदम से सडनली न्यूज आती है कि इस पुल के नीचे से जो ये रूस का कहना है कि जो यूक्रेन की नेवी थी उसका नेवी ड्रोन था। नेवी ड्रोन का मतलब है जो पानी के अंदर चलते हैं, ठीक है, पानी के अंदर जो ड्रोन चलता था उसने इस पॉइंट पे आके यहां पर इसमें अटैक किया और इसको तोड़ दिया। अब यूक्रेन का कुछ और ही कहना है, रशिया कुछ और ही कहना है, बट ये ब्रिज जो था वो इंपॉर्टेंट है रशिया की दृष्टि से बहुत ज्यादा, क्योंकि ये क्रीमिया को कनेक्ट करता है। दूसरा, आप यूक्रेन का अगर मैप देखोगे तो यूक्रेन के मैप में आप यहां पर डोनबास रीजन जो देखते हो वो तो ऑलरेडी रशिया के कब्जे में है। जो उसका दक्षिण रीजन है ना, वहां पर यूक्रेन कभी कुछ बड़ा कल को एक्शन ना ले पाए, इस वजह से क्रीमिया का रूस के कंट्रोल में होना बहुत जरूरी है। और क्रीमिया कंट्रोल में रखने के लिए इस कर्च ब्रिज का कंट्रोल में होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोकेशंस हैं, इनको जरूर याद रखिएगा। Kerch Strait, Taman Bay, Black Sea. एक और चीज बताता हूं आपको बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, तुजला आइलैंड, ये इसमें नहीं दिया था। ये ये जो ब्रिज आप देख रहे हो ना, ये ब्रिज, ये ब्रिज एक इसके नीचे छोटा सा एक आइलैंड पड़ता है, उस आइलैंड का जो एरिया है उसको क्या बोलते हैं, तुजला आइलैंड। तुमने अभी सबसे कठिन प्रश्न कैसे बन सकता है UPSC, उसको पता है कि कर्च ब्रिज सब एकदम रट के आए होंगे, आज आज पेपर है, आज सब एकदम एकदम इसमें घुस गए होंगे, ठीक है। तमन बे क्या है, ब्लैक सी क्या है, सब वो पूछेगा एकदम तुजला आइलैंड बताइए कहां पर इसकी लोकेशन है, तो आप बताएंगे कि कर्च स्ट्रेट के पास लोकेशन है। इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। अब कुछ प्रीलिम्स के प्रश्न हैं, उन पे नजर डालते हैं।
यहां पर आपको पता है सुप्रीम कोर्ट ने अब सेंट्रल गवर्नमेंट से भैया हाथ जोड़ के विनती करी है कि देखो ये जो चीता है अभी आपने कूनो नेशनल पार्क में रखे हुए हैं और लगातार आप देखोगे आठ चीता, ठीक है, टोटल आठ चीता जो है यहां पर इनकी डेथ होती जा रही है लगातार। आप देखोगे दो महीने में, एक महीने में एक न्यूज आती है कि भाई चीते की डेथ हो गई। लास्ट डेथ जो हुई आपको पता है, अगर मैं गलत नहीं हूं तो एक बार चेक कर लेना, उस चीते का नाम सूर्य, सूर्या या सूर्य रखा गया था। तो क्या था, जैसे चीता आप देख रहे हो ना, तो इसके गले में एक रेडियो ऐसा ट्रांसमीटर बांधा जाता है जिससे इनकी लोकेशन को ट्रैक करा जा सके। बट यहां पर क्या हुआ, यहां पर इसके हुआ इंफेक्शन। इंफेक्शन में एक इंसेक्ट है मैगोट जिसको बोलते हैं, उसका लार्वा यहां पर देखा गया और ये क्या कर रहा था, ये लगातार इसकी गर्दन को खाता जा रहा था, खाता जा रहा था। इस वजह से चूंकि इसमें ये इंफेक्शन फैला और जो सूर्य नामक चीता था उसकी मृत्यु हो जाती है। यहां पर जो सरकार है वो आदेश देती है कि जितने भी चीते बचे हुए हैं ना, इन सबको एक जगह पर लाया जाए और सबकी चेकिंग होगी कॉलर की, कॉलर जो इनका लगा हुआ है रेडियो, तो उसमें चेकिंग होगी कि और किसी चीते के कॉलर में कोई जख्म तो नहीं। अब देखिए ये जंगली जानवर हैं, जंगल में चल रहे हैं, कहीं पर कोई पेड़ से टकरा गया या आपस में लड़ गए, किसी दूसरे जानवर से लड़ गए, तो कहीं कोई जख्म हुआ। अब ऊपर लगा हुआ है पूरा कॉलर का जो रेडियो कॉलर है, तो उसके अंदर ही अंदर क्या है ना कि वो जो मैगोट है, जो इंसेक्ट है, वो उसका लार्वा आ गया और वो लार्वा इनका जो भी इनको खाता रहा, खाता रहा, खाता रहा और फिर अल्टीमेटली क्या हुआ, पॉइजन समझ लीजिए या उसके मतलब विष से इनकी डेथ हो गई, ठीक है। तो ये अब जब ये भी न्यूज आ गई तब सुप्रीम कोर्ट जो था वो हरकत में आ गया और उसने सरकार से बोला कि देखो भाई बीस चीतों में से आठ चीते यहां पर खत्म हो चुके हैं, ठीक है, तो अब आप कर क्या रहे हो? अगर एक पॉसिबिलिटी ये है कि कूनो नेशनल पार्क के अंदर अगर ये सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं तो दूसरा एक नेशनल पार्क है जो गांधी सागर नेशनल पार्क है, आप इनको इसमें भी शिफ्ट कर सकते हो। इस ऑप्शन के बारे में भी सोचिए। पहले के जो चीतों की डेथ हुई है उसमें ऐसा बोला गया कि पहली चीज तो इन, इनकी आपस में लड़ाई, तो एक कारण यह था कि आपस में लड़ गए तो लड़ गए तो एक मर गया। दूसरा था कि यहां पर जो प्रे है, प्रे का मतलब होता है इनका खाना, भोजन कम पड़ रहा है कूनो नेशनल पार्क में। और तीसरा था कि भैया जो कूनो नेशनल पार्क का एरिया है वो इनके लिए छोटा है, ठीक है। ऐसा बोलते हैं कि मतलब ये चीता जो होता है ना, काफी देखो कैसा है कि ये दौड़ने में सबसे तेज है, बट ये कुछ ही टाइम तक इतना तेज दौड़ेगा, ठीक है, बहुत फास्ट इस तरह दौड़ नहीं, दौ, नहीं दौड़ेगा। जैसे उसैन बोल्ट तो सौ मीटर में, चार सौ मीटर में वर्ल्ड रिकॉर्ड है, बट मैराथन में वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं है। तो सेम एज इट इज इनके साथ भी है। बट ये क्या करते हैं, एक जगह पे टिकते नहीं है, तो इनको चाहिए बहुत बड़ा एरिया। अब अगर भारत की तुलना आप अफ्रीका से करोगे तो अफ्रीका महाद्वीप में बहुत बड़े-बड़े जंगल है, वहां से बेसिकली इनको ला रहे हैं। तो ये क्या है, इनको घूमने के लिए बहुत बड़ा एरिया चाहिए, फिर दूसरी जगह रहते हैं, फिर आगे निकल जाते हैं, फिर आगे निकल जाते हैं। तो ये कहीं एरिया और भोजन दोनों की कमी है। और तीसरा यहां पर देखा गया वॉर, ठीक है, इस वजह से यहां पर यह न्यूज चर्चा में आ गई है।
बाकी आपको पता है कि चीता जो पुनर्योजना परियोजना थी वो केवल इसीलिए बनाई गई थी कि हमारा लक्ष्य क्या था, अफ्रीकन जो चीते हैं उनको हम लाएँगे। चीते दो टाइप के होते हैं, एक अफ्रीकन और एक एशियन। एशियन चीते क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं, यानी कि गंभीर रूप से संकटाग्रस्त हैं, राइट। और अगर एशिया की बात करोगे तो वो केवल और केवल ईरान में पाए जाते हैं, केवल ईरान में। पहले हमारे भारत में दस हजार से ऊपर चीते थे, बट ब्रिटिश काल में, मुगल काल में जो शिकार जिस तरीके से हुआ उस तरीके से एक भी सिंगल चीता भारत में नहीं बचा। तो हमने चीता पुनर्योजना जो थी उस प्रोजेक्ट को स्टार्ट किया, री इंट्रोडक्शन, और हमने क्या करा कि नमीबिया से चीते लाए, दक्षिण अफ्रीका से चीते लाए और उनको यहाँ पे रखा, ताकि हमारा लक्ष्य था कि यहाँ पर 35 चीते जो हैं वो हो जाएँगे भारत में और फिर ये खुद सेल्फ डेवलप होना स्टार्ट हो जाएँगे, जिससे कि चीते की पॉपुलेशन क्या होगी भारत में बढ़ेगी, राइट। अब जैसे अफ्रीका चीता की बात करोगे तो ये वल्नरेबल हैं, अच्छी मात्रा में 6000 के आसपास हैं ये चीते, ठीक है। तो इनका आईयूसीएन स्टेटस याद रखिएगा, वल्नरेबल है, ठीक है। जो वैज्ञानिक नाम है वो है एसिनोनिक्स जुबेटस। एशियाई चीते की बात करेंगे तो ये है एसिनोनिक्स जुबेटस तो है ही, इसके आगे वेनाटिकस, इसको और तुम्हें ऐड कर देना है तो वो क्या हो जाएगा, एशियाई चीता। अति संकटाग्रस्त है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड श्रेणी में आते हैं, केवल ईरान में बचे हुए हैं, अफ्रीकी तुलना में छोटे होते हैं, 40-50, देखिए बहुत कम स्ट्रेंथ है। ईरान से भी हमने ये चीते मांगे थे, बट सही बात है कि उसके पास खुद ही इतने कम चीते बचे हुए हैं, तो अभी वो चीते यहाँ पर आते और सोचिए 20 चीते और उसमें से 8 की डेथ हो जाती तब तो और स्थिति खराब हो जाती। यहाँ पर देखो क्या है, कल ही हम लोगों ने आर्टिकल डिस्कस करा था टमाटर के ऊपर, आज चावल के ऊपर बात आ गई, और वो भी कौन सा चावल है, बासमती चावल। यहाँ पर सरकार ने बोला है कि बासमती चावल एक्सपोर्ट हो रहा है ना भैया, इसको रोक दो। क्यों रोक दो? देखो लिखा हुआ है, to ensure adequate availability of non basmati rice in the domestic market. क्या हो रहा है, हम कर रहे हैं एक्सपोर्ट। अब हमारी डोमेस्टिक यानी घरेलू मार्केट में जो डिमांड है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है, बट हमारे पास इसकी जो, जिसको बोलते हैं ना कि क्वांटिटी जो है, जो सप्लाई है वो कम हो रही है, क्योंकि मैक्सिमम क्या हो रहा है, सब एक्सपोर्ट हो जा रहा है, बाहर चला जा रहा है, तो घर में चावल कम बच रहा है। अब तुम चावल की दुकान में चावल लेने जा रहे हो तो वो अनाप शनाप पैसे बता रहा है, कोई बोल रहा है भाई दो सौ रुपए, तीन सौ रुपए, तो उससे क्या हो रहा है, यहाँ पर प्राइस बढ़ रहा है, है ना, जो टमाटर के साथ हो रहा है। तो यहाँ पर देखो लिखा हुआ है प्राइस राइज। तो इन दोनों चीजों को कंट्रोल करने के लिए, यानी कि सप्लाई भी बराबर रहे और प्राइस भी एक मतलब लिमिट में रहे, इस वजह से गवर्नमेंट ने क्या बोला है, एक्सपोर्ट अब क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा रोकेंगे ताकि अपने डोमेस्टिक मार्केट में इस चीज को बरकरार रखें, ठीक है। अब ये आप ये भी इसमें आर्टिकल में कि डोमेस्टिक मार्केट में जो चावल है ना उसकी डिमांड क्यों बढ़ गई है भाई, क्योंकि देखो रूस यूक्रेन का वॉर हुआ, अभी आपको पता है कर्च ब्रिज में अटैक के बाद जो ये ब्लैक सी ग्रेन इनिशिएटिव है, इससे रशिया बोल रहा है अब, अब तुम कर लो, अब तुम अपना गेहूँ भेज लो, अब तुम्हारे सारे पोर्ट जो हैं सबको चेक करूँगा मैं, अब ये पूरा इनिशिएटिव डील को कैंसिल कर रहा है। तो अभी यहाँ से खाद्य पदार्थ जा नहीं पा रहे हैं, या सप्लाई चेन प्रभावित है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो हो सकता है कहीं पर चावल उगाने की स्थितियाँ में चेंजेस हुआ हो, बारिश ना हुई हो, धूप अच्छे से ना निकली हो, एक लिमिट से ज्यादा बारिश हो गई हो, तापमान बढ़ गया हो, तो फसल बर्बाद हो रही है। तो फसल बर्बाद हो रही है तो ये सब किसका नतीजा है, क्लाइमेट चेंज का। और यहाँ पर देखिए अल नीनो के बारे में भी लिखा हुआ है, यानी कि अल नीनो आ रहा है, अब और ज्यादा गर्मी जो है वो बढ़ने वाली है, गर्मी बढ़ने वाली है, बरसात कम होने वाली है, तो चावल के लिए अनुपयुक्त स्थिति होने वाली है। तो उस केस में क्या हो रहा है कि चावल की डिमांड बढ़ रही है ऑल ओवर वर्ल्ड, तो एक्सपोर्ट हो रहा है, भारत में कम पड़ रहा है, प्राइस बढ़ रहा है, तो भैया अब रोको, ठीक है। चलो पहला प्रश्न, प्रोजेक्ट चीता देश में वन्य जीव संरक्षण और जैव विविधता प्रबंधन में योगदान देता है। कथन के आलोक में भारत सरकार द्वारा शुरू करे गए प्रोजेक्ट चीता के उद्देश्य क्या है और इससे चुनौतियाँ क्या हैं, इस पर चर्चा करनी है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, तुम ये सोचोगे कि हम ये चीता को ला के यहाँ पर करना क्या चाह रहे हैं। आपको पता है हम लोग टाइगर रिजर्व घोषित करते हैं, हम लोग नेशनल पार्क घोषित करते हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य घोषित करते हैं। इससे ये घोषित करने से फायदा क्या है? बहुत बड़ा फायदा है। एक तो हमारे जंगल बच जाते हैं कटने से, दूसरे जो वहाँ पर जानवर हैं वो भी बच जाते हैं। अगर तुम सोचो कि टाइगर रिजर्व घोषित ना करा जाए, नेशनल पार्क घोषित ना करा जाए, तो ये इतना भयानक औद्योगिकरण चल रहा है ना कि लोग कहीं पर भी जंगलों में जाके लकड़ियाँ काट के ले आए, लोग किसी भी जानवर की हत्या करना स्टार्ट कर दें। तो हमें, हमने करा क्या, इस एरिया को टाइगर रिजर्व घोषित करते ही टाइगर तो हमारे सिक्योर हुए, प्लस आसपास के जो पेड़ पौधे थे वो भी सिक्योर हो गए। अब लोगों की आवाजाही कम हो गई, जो, अ, इंडस्ट्रियल वर्क, मतलब उद्योगी जो होती है ना कि गतिविधियाँ, वो भी खत्म हो गई वहाँ पे। तो ये, तो अगर किसी जगह को हम लोग चीता रिजर्व घोषित करते हैं तो वहाँ पर चीता भी सिक्योर हो गया और आसपास का जो पर्यावरण है, जो जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, ये सब सिक्योर हो जाते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्ट चीता का उद्देश्य केवल यह था कि भारत में वापस से चीता जो है उनकी जनसंख्या को बढ़ाना। आप कहोगे कि इससे फायदा क्या है? देखो, पहला फायदा है टूरिज्म का, दूसरा फायदा है कि वर्ल्ड में एक मैसेज जाता है कि भारत जैव विविधता के लिए काम कर रहा है, ये सब फायदे होते हैं, ठीक है। तीसरा, जो ये किसी भी तुम नए जीव को भारत लाते हो और वो डिक्लेयर करते हो कि ये रिजर्व है, तो उससे बायोडायवर्सिटी बचती है। दूसरा, फूड चेन। अभी तुम सोचो एक खाद्य श्रृंखला होती है, ये इसको खा रहा है, ये इसको खा रहा है, ये इसको खा रहा है, फिर वो उसको खा रहा है, तो उसमें से बीच में अगर एक भी व्यक्ति उसमें अनुपस्थित हो जाएगा तो पूरी फूड चेन खराब हो जाती है।
तो चीता के आने से ना, अब चीता जिनको खाएगा उनकी जनसंख्या कैसी रहेगी, बैलेंस्ड रहेगी। तो हमारा खाद्य श्रृंखला भी कैसी रहती है, बैलेंस्ड रहती है, ठीक है। चैलेंजेस क्या है, पहली चीज तो एरिया कम है, बट ऐसा बोला जाता है कि जो कूनो नेशनल पार्क है वहां पर अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद 21 चीतों की वहां पर अभी क्षमता है। और फिर यहां पर यह भी बोला जाता है कि आप पूरा देश अब चीता पे फोकस कर रहा है, तो बाकी जो जानवर हैं, टाइगर हो गया, प्रोजेक्ट एलिफेंट हो गया, प्रोजेक्ट राइनो हो गया, इस पे थोड़ा सा फोकस क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये चीजों को बता सकते हैं। भारतीय विश्वविद्यालय में वैज्ञानिक अनुसंधान कम हो रहा है क्योंकि विज्ञान में करियर, हमारे व्यवसाय में यानी कि बिजनेस में, इंजीनियरिंग में, एडमिनिस्ट्रेशन में लोग आईएएस बनना चाहते हैं, ठीक है, लोग एमबीए करना चाहते हैं, कैट क्वालिफाई करना चाहते हैं, लोग यहां पर बीटेक करना चाहते हैं और यहां से क्या करना चाहते हैं, जॉब्स करना चाहते हैं। बट यहां पर कोई रिसर्च में नहीं जाना चाहता कि हम रिसर्च करें, वो उतना आकर्षक नहीं है। तो यहां पर क्या होता जा रहा है कि विश्वविद्यालय भी जो हो रहे हैं वो क्या होते जा रहे हैं, उपभोक्ता उन्मुख, यानी कि जो मार्केट में डिमांड है, कंज्यूमर जो चाहता है वही कोर्स पढ़वाते हैं वो अपने कॉलेजेस में। अच्छा बी फार्मा करना चाह रहे हो, अरे लो बी फार्मा स्टार्ट करते हैं। आप नर्सिंग करना चाह रहे हो, नर्सिंग स्टार्ट करते हैं। तो यहां पर शोध नहीं कर रहे, तो इसकी आलोचनात्मक टिप्पणी करनी है। दोनों प्रश्न आसान से हैं, लिखने का प्रयास करिएगा, ठीक है। अभी जैसे मैं प्रश्न पूछता हूं तो बहुत सारे कमेंट्स आते हैं, साहिल, रिंकी, कुलदीप, श्रेया, वीना, ललिता, पूजा, जानवी, अनु, आकाश, नितिन, भगवती, साहनी, साक्षी, शैलेंद्र, सरोज, मनीष, अंतिम, रवि, सीता, प्रशांत, ताहिर, अनुराग, <clears throat> वंदना, दीक्षा, ज्योति, मनीष, महिपाल, सुरेंद्र, रिया, खुशी। आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद कि आप लोग कमेंट करते हो और विस्तृत रूप से कमेंट करते हो, राइट। ऐसे ही कमेंट करते रहना। आज आपसे दो प्रश्न पूछता हूं। पहला प्रश्न है कि एक ज्योग्राफी पूछता हूं, हो सकता है आपने पढ़ा हो, हो सकता है ना पढ़ा हो, बट मैंने ये प्रश्न इसलिए सेलेक्ट करके निकाला है, अगर आपने नहीं पढ़ा, मैं प्रॉमिस करता हूं कि नेक्स्ट lecture में आपको पूरा कॉन्सेप्ट बताऊंगा, बट एक रिक्वेस्ट है, वो ये है कि खुद से एक बार जरा मेहनत कर लेना। कराकोरम विसंगति या इंग्लिश में बोलते हैं एनोमली, ये क्या होती है, कमेंट करके बताएंगे कराकोरम एनोमली क्या है, ठीक है। दूसरा आसान सा प्रश्न पूछता हूं, एक वर्ड चर्चा में है थ्रेड्स। थ्रेड्स मेरे को बताइए थ्रेड्स क्या है, क्यों चर्चा में है ये, और कराकोरम विसंगति क्या होता है, इसके बारे में बताइएगा। एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम लोगों ने चर्चा करी है। सबसे पहले हम लोगों ने डेटा प्रोटेक्शन लॉ के बारे में देखा, इसमें तीन आपके जो राइटर थे वो ड्रॉबैक बता रहे हैं, तीन नए ड्रॉबैक हमको पता चले।
यहां पर एनआरएफ के बारे में देखा कि एनआरएफ में किस तरीके से यहां पर सरकार ने इंसेंटिवाइज कर दिया है प्राइवेट सेक्टर को। यहां पर सेंटर का जो स्पेंडिंग होती है हेल्थ को लेके, वो स्टेट को जो पैसा देते हैं और स्टेट जो अपने बजट से निकालते हैं, तो उससे दो चीजें अच्छी हुई हैं। एक तो शिशु मृत्यु दर की बात हुई है और दूसरा पब्लिक स्पेंडिंग जो होती है पर कैपिटा पब्लिक स्पेंडिंग वो कम हुई है, अच्छी बात है। कर्च ब्रिज कहां पर लोकेटेड है, क्या हुआ, क्यों चर्चा में है, हमने देखा। रशिया के लिए इंपॉर्टेंट क्यों है ये भी देखा हमने। यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने चीता को प्रोटेक्ट करने के लिए यहां पर बोला है कि इसका कोई अल्टरनेटिव सॉल्यूशन निकाला जाए। गांधी सागर पार्क की यहां पर बात हो रही है। यहां पर नॉन बासमती व्हाइट राइस है, इसके एक्सपोर्ट को यहां पर थोड़े समय के लिए पॉज के लिए बोला गया है, क्योंकि यहां पर हमारी जो जरूरतें हैं पहले उनको पूरी कर लो ताकि महंगाई ना बढ़े, उसके बाद हम देखेंगे आगे क्या होता है। ठीक है, तो आज के सत्र में इतना ही रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आज का सत्र आपको अच्छा लगा होगा। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, हर एक बच्चे का कमेंट चाहिए, लाइक तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। ठीक है, तो आपसे मुलाकात होगी The Hindu के अगले सत्र में कुछ नए बर्निंग आर्टिकल्स के साथ। तब तक आप अपनी पढ़ाई करेंगे, स्वस्थ रहेंगे और सबसे इंपॉर्टेंट अपने माता-पिता का बहुत सारा ध्यान रखेंगे। आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद।